हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल में जिसका नाम है कंप्यूटर ग्रूब फ्रेंड्स अगर जो आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल विकॉज मैं आपको यहाँ पे कभी इन्फार्मेट जो लारजज फाईल होती है वह सेंट करने में असमर्ज होते हैं जैसे कि मल ली जिए बहुत सारे फोटो आपको भेजने है एक जीच बिड दो दीजीवी तका डेटा आपको भेजना है पांसांसो भीक आपको भेजना है 500 इंबी तो आआप भेज नहीं पाते हैं उसमें कठिनाई होती है कि कैसे भेजें वैसे तो आप छोटी फाइल होती ही भेजी देते हैं लेकिन ज्यादा बड़ी फाइल है तो उसको आप भेजने में थोड़ी सी प्राबलम होती है तो इसी प्राबलम से बहार आने लिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया है कैस उसे से काम करेंगे चली फ्रेंट शुरू करते हैं है आज का सिशं से लिए क्या करना है आपको जो भी आपको पाहिले भी भीजनी है जो भी फोटो आपको घेजने है उनको आप एक website है यह आप website फ्रेंट्स चाहें तो है नोट कर लीजी है यह website है transfer.tcloud.com इसको फ्रेंट आप नोट कर लिजिए transfer.pclaw.com बहुत ही अच्छी website है फ्रेंट आराम से आप भेज सकते हैं कोई भी account create करने की जरूरत नहीं होती है इसमें देखें उपर लिखा हुआ है send to फ्रेंट जिसे आपको भेजना है जैसे कि मुझे किसी को भी भेजना है मैंने डाल दिया add.gbill.com और यहां पर from मतलब कि आप की अपनी आईडी कि आपकी आईडी क्या है किस आईडी से वो जाएगी तो यहां पर मैंने अपनी आईडी कोई डाल दी जैसे यह कोई भी आईडी मैंने आपको दिखाने के लिए क्यों डाल दी है add.gbill.com उसके बाद message अगर जो आप देना चाहते हैं तो दीजिए और नहीं देना चाहते हैं तो मत दीजिए उसके बाद यहां पर एक click here to add file अब जो भी file आप देखी send large file up to 5gb 5gb तक का data आप भेज सकते हैं या इसे आप file क्लिक कर सकते हैं जो भी आपकी files हो जैसे की यहां पर बहुत सारी files पड़ी रहती हैं मैं कुछ file ले लेता हूँ और देखिए मैं उनको भेजने की process करता हूँ जो भी आपको files लेनी है मैंने यह 4 files ऐसे ले ली हैं और यहां से मैं अब send करता हूँ देखिए friends जैसे ही मैंने किया यह transferring चालू हो गई है और यह percentage आपको दिखा रहा है कि किते mb का data है यह है 5.37 mb का ऐसी जितना आप data add करेंगे उतना जा सकता है अपको 5gb तक और यह 100% हो जाएगा तो उसके बाद यह data आपका चला जाएगा यह लिखता है transfer completed मतलब कि जो आप email id देंगे उस पे वो data transfer हो जाएगा successful हो जाएगा बहुत ही simple है बहुत आसान है आप करके देखिएगा और फिर भी आपको अगर जो कोई दिक्कत आती है हेलो फ्रेंड्स सौगत है आपका मेरे यूटूब चैनल में जिसका नाम है computer group फ्रेंड्स अगर जो आपने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो please subscribe